और आईए अब शुरू करते हैं सिलसला राशी फलका, सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेश राशी की मेश राशी वालों आज आपका दिन बढ़िया रहने वाला है, आज आप किसी काम के बारे में नए सिरे से सोच सकते हैं, मार्केट में किसी तरह का निवेश करने जा रहे हैं, तो पूरी तरह से रिसर्च के बाद ही निवेश करें, इससे आपको फायदा मिलेगा, स्वास्त क के लिहाज से आज का दिन अच्छा रहने वाला है लंबे समय के बाद खुद को तरो ताजा महसूस करेंगे दूसरों का सहयोग करने पर आज सब के बीच आपकी च्छवी अच्छी बनी रहेगी हर कोई आप से प्रसंद रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेट और पड़ सकता है आफिस में आपको पहले के अपेक्षा जादा काम मिल सकता है लेकिन आप समय रहते सब कुछ अच्छे से निप्टा लेंगे इस राशी के जो लोग स्टेशनरी का बिजनस करते हैं उनके लिए दिन ज्यादा लाग कारी रहेगा आपको काम में ज्यादा तरक की मिलेगी पुराने दोस्त से मुलाकात होने के भी संकेत बल रहे हैं दोस्तों के साथ आप अच्छा समय बिताएंगे आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है एक मिथुन राशिवालों आज आपका दिन अच्छा रहेगा जो लोग लंबे समय से नौकरी की तलाश में हैं उनकी तलाश आज पूरी हो सकती है जो छात्र सरकारी नौकरी के लिए कंपटिशन के तैरी कर रहे हैं उनको भी आज कोई अच्छी खबर मिल सकती है आज आज है आपको सब लोगों का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी क्लर है यलो और लखी नमबर है चार कर राशे वालों आज आपका दिन मीलि मध्यु जूली प्रचिवर्शिया देने वाला रहेगा शुरुवात में आपको लगेगा कि आपके काम पूरे हो रहे हैं लेक जो लोग सरकारी नौकरी में हैं, उनके लिए दिन ठीक रहने वाला है, बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए आपको किसी की मदद मिल सकती है, आज के लिए आपका लखी कलर है वाइट और लखी नंबर है दो, सिंग राशे वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा, इस राशे के जो चातर विदेश में हायर एजूकेशन के लिए जाना चाहते हैं, वो किसी से इस बारे में राय ले सकते हैं, आज रूपाए पैसों के लें देन में आपको थोड़ी साथानी रखने की जरूरत है, कि आज आपके आर्थिक इस्तिति काफी अच्छी रहेगी, आज के लिए आपका लखी कलर है स्काई ब्लू और लखी नंबर है सेवन, कन्या राशे वालों आज आपका दिन बहुती अच्छा रहने वाला है, आज आपके काम जरूर सफल होंगे, जो लोग लंबे समय से अपन की खबर मिल सकती है, आज आपको जीवन साथी का पूरा-पूरा सहयोग मिलेगा, दामपत्य रिष्टे में मधोरता आएगी, आप उनके साथ किसी टिप पर जाने की प्लानिक भी बना सकते हैं, आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है पाँच, तोला टूर एंड ट्रेवल के बिजनस से जुड़े हैं, उनके लिए दिन अच्छा रहने वाला है, बिजनस से जुड़े लोगों को कुछ बड़े प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, आज अपनी वानी पर सयम रखें, आपके मुझ से निकली हुई एक गलत बात, आपके रिष्टों को खराब कर सकती है, आज परिवार का माहौल ठीक रहेगा, लव मेट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है, आज के लिए आपका लखी कलर है ब्राउन और लखी नंबर है आठ, वरिष्टिक राशिवालों आज आपका दिन थोड़ा अच्छा रहेगा, आज आपक किसी दूसी जगह पर शिप्ट करना चाह रहे हैं, तो एक बार जगह अच्छी तरीके से देख लीजी, किसी के साथ पार्टनर्शिप के लिए दिन अच्छा रहेगा, नौकरी पेशा महिलाओं के लिए भी दिन पढ़िया है, बॉस और अन्य सहयोग्यों के साथ आपके र धनुराशिवालों, आज आपका दिन बहुत ही पढ़िया रहने वाला है, आज आपके मन में नए नए विचार आएंगे, जिन्हें आप अपनी दिन चर्या में उतारने में काम्याब रहेंगे, जो लोग राजनीत के छेते से जुले हैं, उनके लिए आज का दिन तरक्की दिलाने वाला रहेगा, आज आपकी पार्टी आपको कोई पड़ा पद भी दे सकती है, जन्ता के बीच आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा, जो लोग लोही के व्यापार से जुले हैं, उनके व्यापार में व्रिद्धी होगी, फाइनल एयर के स्टूडेंस को कोई काम मिल स सकता है, इससे आप खुद के सपनों को पूरा कर पाएंगे, आज के लिए आपका लखी कलार है ब्लू और लखी नंबर है, तो मकर राशेवालों, आज आपका दिन सामाने रहने वाला है, किसी सरकारी परिक्षा के तैहरी करने वाले च्छात्रों को पहले से जादा मेहनत क करनी पड़ेगी, आज स्वास्ते पर ध्यान देने की भी जरूरत है, आज किसी भी तरह की लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए, लव मेट्स के लिए आज का दिन शांदार रहने वाला है, जो लोग थोख विक्रेता हैं, उनको आज विशेश लाब होगा, किसी दू बर राशिवालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा, आज घर और बाहर हर जगे आपकी तारीफ होगी, हर कोई आपसे अच्छा वेवार करेगा, आज समाच से जुड़े कारियों को करने के लिए दिन उत्तम है, आप किसी NGO की शुरुआत या किसी सामाजिक संगठन से ज खात्रों को आज किसी परतियोगिता में भाग लेने का मौका मिलेगा, आज के लिए आपका लखी कलर है औरेंच और लखी नंबर है तीन मीन राशेवालों आज आपका दिन अच्छा बीते का, कला और साहित्य से जुड़े लोगों को आज सफलता मिलेगी, आपको किसी बड़े ग्रुप से जुड़ने का मौका मिलेगा, आज ज्यादा से ज्यादा समय आप अपने घरवालों के साथ गुजार सकते हैं, आप सब के साथ कहीं घुमने जाने का प्लान भी बना सकते हैं, आज धार्मिक कारियों में आपके रूच बढ़ेगी, आप किसी धार्मिक अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं, किसी प्रोड़ेक्ट की मार्केटिंग के लिए भी दिन अच्छा है, आपकी पदोनती के आसार भी बन और सुभागे बढ़ता ही रहेगा.